देखिए अगर हम बात करते हैं ट्रिग्नोमेट्रिकल वैलू की तो ट्रिग्नोमेट्री पुरी तरह से जो है वह आपका राइट एंगल ट्रेंगल यानि समकोन तिरभूज के उपर आधारित है जैसे यह हमारा अगर समकोन तिरभूज है तो यहाँ पे आपका की आधार से रिनोट करते हैं तो यह होगे आपका कर्ण यह लंब और इसको क्या बोलेंगे आधार बोलेंगे एच पी और बी अब आपको एक ची और अच्छे से पता होगा कि इन सब को मिला करके यानि तीनों भुजा को मिला करके कुल मिला के छे रेशियो बनता है जिसमे से पहला रेशियो क्या है आपका साइन ठीटा तो साइन ठीटा क्या होता है लंब और कर्ण का लुपात यानि इसको मिलिखते हैं तो टैन ठीटा होता है आपका लंब और आधार का ratio यानि इसको हम लोग P by B लिखते हैं तो तीन ratio तो यह हो गया, बाकी जो होता है वो इस तीनों का उल्टा होता है। जैसे sin theta का उल्टा क्या हो जाता है? cos theta क्या होता है? अगर sin theta आपका lump और kern का ratio है तो cos theta क्या हो जाएगा? कर्ण और लंब का रिष्यो हो जाएगा, इसी का उल्टा हो जाएगा, और इसी बज़ा से जब आप साइन ठीटा में कॉस्ट ठीटा से गुना करिएगा, तो मान वन होगा, वन किनु होगा? क्योंकि यह पी बाई एच है, यह यह एच बाई पी है, ह से एच कटेगा, पी से प 1-3 तीटा आपको पता है, तो कॉढ़ ठीटा क्या हो जाता है, टैन आपका लंब और आधार का रिष्यो है, तो यह आपका और रिष्यो, यह पुल मेलाकर 6 रिष्यो है, ज één को आपको धियान रखना पड़ता है, इसी चीज पे आपका क्या है है, पूड़ा का पूड़ा निरोहर है और इसी से आपका सभी formula बनता जितने दिकने अट्रुर में आपके बनते हैं सब आपका इसे पर Original क्या है वह सबसे बड़ी भुजा का जो बर् spiritually टैंगल ट्रैंगल में समकौन तिर्भुज में 라 assez बड़िभुजा का वर्ग क्या होगा सबसे बड़िभुजां का योग के बराबर होगा एक बात और यहां पर आप समझ लिजिए एकि किसी भी number में किसी भी number में जब आप गौर से देखेगा सबसे पहले आप इसको देखे कि 0 में अगर आप किसी भी संख्या से भाग करते हैं x से कहने का मतलब 1,2,3,4,5,6 कोई भी यहां पर number रख लिजिए 0 में जब आप किसी संख्या से भाग करते हैं बैलू के आ जाता है, जीरो आता है, लेकिन इसका उल्टा किसी भी नमबर में, उपर में कोई नमबर रहे और नीचे में अगर 0 है, किसी भी संक्या में अगर आप 0 से भाग करते हैं, तो यह क्या हो जाता है? undefined इसका यूज आगे हम लोग अभी करने वाले हैं तो यहां पर हम लोग समझ लेते हैं ताकि वहां पर हम लोग को दिकत ना हो 0 में किसी भी संख्या से भाग करेगा क्या होगा 0 हो जाएगा लेकिन किसी भी संख्या में जब आप 0 से भाग करते हैं नंबर उपर में चाहे कोई भी नंबर लीजिए और नीचे में 0 रखिएगा क्या हो जाएगा वह आपका अंडिफाइन हो जाएगा एक ची और समझे अगर कभी इस प्रकार से डाटा मिले कि प्रकार से डाटा मिले तो देखे यहाँ भी नीचे यह है तो य से क्या रख बचरा है उपर में एक और नीचे में जड़ बचरा करें आप इस बात को ऐसे भी कुए सकते हैं क्या बचेगा हमारे पास X बटा Z बचेगा इन सब चीजों का आगे आप सकता होगा इस वज़े से हम आपको यहीं पर बता दे रहे था कि वहां आपको दिक्कत न हो ठीक है चली तो इतना बात आप अपच्छे से समझ गए होंगे अगर हम बात करेंगे ट्रिग्नोमेट्री क सामने वाली भुजा को हम लोग करन बोलते हैं जो कि सब से बरास एड होता है राइट अंगल के सामने वाला जो व बनाएंगे दोनों को मिला कर के बनाएंगे फिर्पिष का उल्टा बनाएंगे फिर्फिस दोनों को मिला करके बनाएंगे तो PBH यानि कि 3 नंबर से कुल मिलाके छे रेष्यों आपका बन सकता है और वहीं छे रेष्यो को हम लोग अगर हम आप से कहें कभी कि टैन ठीटा बराबर क्या होता है तो आप तो कहो गहीं कि सर्ट टैन ठीटा बराबर लंबटा अधार होता है लेकिन टैन ठीटा के बदले आप ऐसे भी लिख सकते हैं साइन ठीटा बर्टा कॉस्षिटा भी लिख सकते हैं क्यों ऐसा लिख सकते हैं साइन ठीटा का मतलब क्या होता है साइन ठीटा का मतलब होता है पी बाई एच और बटा कॉस्षिटा का मतलब क्या होता है यहां भी देख लिजे नीचे एच यहां भी नीचे एच एच कट गया पी बाई क्या बचा बी तो पी बाई बी किसका मान आया साइन ठीटा बटा कॉस ठीटा का और पी बाई बी किसका मान है पी बाई बी देख लिजे यहाँ पर पी बाई बी टैन ठीटा का मान है तो टैन ठीटा का मान पी बाई बी होता ही है लेकिन इसके अलावा आप इसको सा आपका होता है इसका उल्टा हम क्या लिख सकते हैं कौस छीटा-बट्टा-जान-ठीटा यह चोटी-छोटी बाते हैं जिसको आपको धियान रखना पड़ेगा बिल्कुल बेसिक चीज हम ट्रिकुनमेट्रिक आपको बता है तो काझ Kira करिए गांक्ष में सब्सक्राइब सबिस्टेट करिये गा कट के लिए तो इसी reg तो अब यहां पर टे हैं आई यह वैल्यो निकालना हम लोग सीखते हैं एक छोटा सा बात आपको तो बस धियान रखना है जब भी ट्रिग्नोमेटिकल वैलु आपको निकालना पड़े जैसे देखे सुरुवात हम साइन से करते हैं तो साइन ठीटा का मान जो होगा वह क्या हो जाएगा रूट अंडर जीरो बट्टा चार क्या होगा रूट जीरो बट्टा चार ठीक है साइ आगे आपको लिखना है रूट अंडर तीन बट्टा चार और फिर आगे क्या लिखना है आपको फिर आगे लिखना है रूट अंडर चार बट्टा चार अब याद रखना देख लिजे इससे कितना सिंपल आपके लिए हो गया साइन ठीटा का वैलू जब भी निकालना जीरो तीस मैं तालीस आट नब्बे जहां भी देखिएगा मान आपको बस इतना ही याद रखना है और इन ही मान के हिल्प से बांकि सभी का मान हम लोग निकालते हैं जब हम लोग अगला क्लास देखेंगे तो ठीक्नोमेटिकल जो बराबरा वहलूज है बरे बरे वहलूज का मान निकालना भी हम लोग सिखेंगे नेगेटिव हलूज का भी मान निकालना सिखेंगे लेकिन सब जगा जो है हम लोग इन ही कॉंसेप्ट का यूज करेंगे तो यह बहुत इंपोर्टेंट है इसको ध्यान रखिएगा यहां पे ट्रिप क्या हो गया रूट अंडर जीरो बटाचार रूट अंडर 1 बटाचार दो बटाचार इस तरीके से अब 0 बटाचार अब टीम में किसी भी नंबर से भाग करिएगा तो 0 ही ओगा न आगे देख लीजे, दो से काटिएगा, दो दुना चार, रूट दो बटा चार है ना, तो रूट दो बटा चार को काटिएगा तो क्या हो जाएगा, रूट अंडर एक बटा दो होगा, अरे दो दुना चार तो एक बटा दो ही होगा ना, एक का बर्गमूल एक हो जाएगा औ और दो का बर्गमूल निकलेगा नहीं तो 1 by root 2, यानी root 2 बट्टा 4 का मान क्या होगा, 1 by root 2 हो जाएगा, किलिए रोपारा होगा, आगे चलिए, यहाँ पे देख लीजिये, बर्गमूल ऊपर वाला नीचे वाला दोनों का निकालना है, तो 3 का बर्गमूल नहीं निकलेगा, तो तीन को रूट में छोड़िए च्यार का बर्गमुल कितना हो जाएगा दो यानि रूट 3 by 4 यहां देखे चार बट्टा चार मतलब एक और एक का बर्गमुल कितना होगा एक का बर्गमुल आपका एक हो जाएगा तो इससे क्या हुआ प्रगमुल कितना हो जाएगा अपका एक हो जाएगा कैसे देखना है root under 0 बट्टा 4 बट्टा में हर जगा 4 ही रहेगा उसके बाद 1 बट्टा 4 दो बट्टा 4 तिन बट्टा 4 चार चार इस तरीके से तो इस तरीके से हम लोग क्या किये कि sign का मान याद कर लिए अब देख लीजे इसका just उल्टा आपका cost का मान होगा इधर क्या किये थे आप 0 से सुरू किये थे 4 तक गये थे आप इस बार क्या करिए इस बार आपको क्या करना है कि 4 से सुरू करना है और जीरो तक आ जाना है चार से सुरू करके क्या करना है जीरो तक आ जाना है यानि कि रूट अंडर ऐसा क्यों करेंगे यह बात भी हम आपको बताएंगे रूट निए एंडर टीन बड़ताचार नहीं वाला में स्चक्वलत में क्या हुआ था सइन वाला में हम लोग बढ़ते गय थे लेकिन कॉस बाला हीर से सुरूख करना है और 0 तक आना है सब्सक्राइब दो है तक आ सब्सक्राइब तक बढ़ मुण हो रहा है लेकिन सब्सक्राइब अंगल बढ़ने inhib साइवतर तक हो तक घरेगा थूम क्या करेंगे उल्टाचलेंगे पहले चार फिर तीन फ्र दो फिर एक फिर जीरो अब देखिए चार बट्टा चार मतलब एक औरएक का बहर मुझ नहीं इनकलेगा तो ऊपर में रूट लेकिन जीरो का मान एक होता है आप इस चीज़ को ऐसे भी कह सकते हैं जब आगे हम आपको पढ़ाएंगे बताएंगे जब इंटरचेंजिंग्ल का वह सिखाएंगे तो वहां पर एक और जाँजाएग optimize को चैख़ेंगे थिए आधर कर रहे हैं तो देख लीजएए जी root 2 root 3 by 2 और वन उसी को उल्टा कर में लिख लिज़ें ना देखिए 1 root 3 by 2 1 by root 2 और 1 by 2 और उसके बाद क्या है जीरो मतलब जो साइं theta common है उसी को उल्टे कर में लिख लेते हैं तो यहीं क्या हो जाएगा cost theta common याद रखने का तरीका क्या हो गया अगर cost common निकालना होगा तरे थिटा के बारे में क्या दिखे थे आप सब और सिक्ः deeper देख लिएए यहाँ एस झिरू का मानी और यह क्या है vec जीरो का मान तो टैनि को क्या होगा साइजिजी र बटेका एक जीरो यहां देख लिजी historically edited यwe जो साइन तीन प्याहर्य। इस difूता क्या होता है साइन भटेको तो सैंंu sil charmant आगे देख लिजे, यहाँ पर सेम चीज है, देखे, 1 by root 2 में, 1 by root 2 से भाग करिएगा, 1 हो जाएगा, यानि कि 10, 45 का मान, 1, आगे देख लिजे, यहाँ देखे, root 3 by 2 में, 1 by 2 से भाग करिएगा, तो नीचे 2, यहाँ भी नीचे 2 कर जाएगा, root 3 by 1, यानि root 3 हो जाएगा, और बट्टा जाएगा अनडीफाइन तो इस तरीके से आप क्या किये हैं इस तरीके से आप यहां पे फैलो निकाल लिए हैं साइन का कॉस का और टैन का अब कॉट में चलते हैं कॉट ठीटा बराबर देख लिए क्या होता है कॉट ठीटा बराबर होता है कॉस बट्टा साइन क्या होता है कॉस बट्टा साइन तो देखे एक बट्टा जीरो या फिर आप इसका उल्टा भी कह सकते हैं टैन का जो मान होत होता है उसका उल्टा ही तो कौट का मान होगा तो जीरो का उल्टा क्या होता है अब जब आप इसको उल्टा करिएगा तो क्या हो जाएगा एक बट्टा जीरो और एक बट्टा जीरो का मतलब क्या होता है अन्डिफाइन होता है तो जीरो का उल्टा कहने का मतलब जीरो का मतलब एक बट्टा जीरो बट्टा एक हो सकता है और जीरो का जब भी आप उल्टा करिएगा तो यहां अन्डिफाइन हो जाएगा तो यहां देखिए कौट 45 45 एक हो जाता है आगे रूट 3 का उल्टा बताईए 1 बाई रूट 3 के बट्टा में कुछ नहीं मतलब क्या होगा रूट 3 के बट्टा में कुछ नहीं मतलब एक होगा उल्टा करेंगे 1 बाई रूट 3 और अंडिफाइन का उल्टा क्या हो जाएगा अंडिफाइन का उल्टा यहाँ पे आपका अंडिफाइन का उल्टा यहाँ पे क्या हो जाएगा एक बट्टा जीरो है ना तो यहाँ पे आपका जीरो हो जाएगा क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा वैसे भी कॉट ठीटा है ना तो कॉट ठीटा का मान कॉस बट्टा साइन तो 0 बट्टा एक यानि कितना 0 तो undefined का उल्टा यहाँ पे 0 और 0 का उल्टा undefined क्योंकि बट्टा में हमेशा या तो हमेशा क्या होगा यहाँ पे 1 होगा इस चीज से भी आप पकर सकते हैं कि कोट ठीटा तामान कॉस बट्टा साइन तो कॉस 0 है और यहाँ आप साइन एक है 0 बट्टा एक क्या होगा जिरू होगा अब बढ़ते हैं आगे अब आगे बढ़िए अब सेख ठीटा का मान बताई यह कॉस का उल्टा करते चलिए कॉस यहाँ पे है एक का उल्टा बता दीज का रूट दो हो जाएगा इधर देख लिए एक बट्टा दो उल्टा करेंगे दो हो जाएगा यहाँ जीरो है जीरो का उल्टा बता दीजे अंडिफाइन होगा जीरो का उल्टा का ही उल्टा सेक्षिटा होगा ना तो जीरो का उल्टा क्या होगा अंडिफाइन हो जाएगा आगे बढ़ते हैं, कॉसेक ठीटा का मान निकालते हैं, साइन का उल्टा करिए, तो 0 का उल्टा बताइए, सर 0 का उल्टा अंडिफाइन हो जाएगा, 1 बटा 2 का उल्टा क्या होगा, 1 बटा 2 का उल्टा 2 हो जाएगा, 1 बटा 2 का उल्टा, 1 बटा 2 का उल्टा, और इसका यूज जो है बहुत जादा होता है ठीक है हर बार जो है इसके उपर आधारित कोश्चन्स आपको एक्जामनेशन में देखने को मिलता है ट्रिवनमेट्री से अगर कोश्चन्स पुछा जा रहा है तो वहाँ पर आपको इसका यूज करना ही पड़ेगा ठीक है और इसके मदद से जो है केवल वैलू निकालने वाला ही नहीं और भी करी टाइप का जो कोश्चन्स होता है उसको सोल्ब करने के लिए हम लोग इन वैलू का उप्योग करते हैं